ग्राफिक डिजाइनिंग ई एगो ऐसन सेक्टर है जहाँ पर ही आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संगे संगे बहुत काम हुआ था और ओकर भविष्य भी फ्लरिश बाटे। सब कोई के नमस्ते और प्रणाम। Hunarbaaz कार्यक्रम में आप सब लोगन के शानदार स्वागत बाटे। जी हाँ, ई बखत हमनी प्लेमायो में है सा और हमनी के साथ एगो ऐसन Hunarbaaz बाटे जे ग्राफिक डिजाइनिंग की दुनिया में वो अपन दक्षता हासिल कर ली बाटे। एकर संगे संगे वो आर्य युवक संघ के एगो प्रधान हवन, खासकर प्लेमायो जिला परिषद में। तो आज ओकर संगे हमनी बतियाब सा और ओकर काम देखब सा और हमनी जानब जा कि ग्राफिक डिजाइनिंग की दुनिया में कौन चीज होवता। तो चले जा। Hunarbaaz कार्यक्रम देखा था वजह अभ्युदय के बगल से और आज हमनी के Hunarbaaz हमनी के नु- मुख्य मेहमान के नाम हवन यशवीर सिंह और उ ग्राफिक डिजाइन की दुनिया में अपन दक्षता हासिल कर ली बाती। सबसे पहले नमस्ते यशवीर सिंह।
नमस्ते अभी।
Yashveersingh Ramjeeawon के हवन एकर बारे में बतावा था।
एकर बारे में Yashveersingh Ramjeeawon हम ही हैं।
<laughs>
मैं 24 साल का हूँ।
हम्म।
वातावरण में मैं एक छात्र हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी मॉरिशस पर ग्राफिक डिज़ाइन का कोर्स चल रहा है और फ़िलहाल मैं एक मेरे आखिरी साल पर हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे चार भाई हैं, दो बड़े एक छोटा।
हम्म।
बड़ों की शादी हो गए हैं और सिर्फ मैं ही बचा हूँ और मेरा छोटा भाई।
हम्म। हम्म।
छोटा भाई एक ही साल का फ़र्क है तो काफ़ी छोटा नहीं है।
हम्म। हम्म।
फिर भी अब मैं प्रधान भी हूँ, हमारा एक युवक संघ है आर्य समाज का और मॉरिशस आर्य युवक संघ में मैं भी एक एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ।
हम्म। हम्म।
काफ़ी महीने हुआ, चार पाँच महीने से मैं हूँ एक मेंबर और वहाँ पर भी जो मेरा पोजीशन है वो एक ग्राफिक डिज़ाइनर का ही है।
हम्म। <laughs>
और यूनिवर्सिटी पर भी यही है, सब मुझे जानते हैं कि ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ और सब मुझे बाम बाम करके करके बुलाते हैं, वो मेरा एक निकनेम है बाम।
हम्म। अच्छा। अब अ, यशवीर सिंह हमने के ई बतावा कि काहे आप ग्राफिक डिजाइनिंग की दुनिया ही में प्रवेश कर ले हवा, ओकर पाछे ओकर ऑब्जेक्टिव का रहल?
ग्राफिक डिज़ाइनिंग के दुनिया में सबसे पहले तो ये एक वेरी सीक्रेट कहानी है।
हम्म,
मेरे माता पिता भाई बहन जो भी है उनको नहीं पता, तो चले आज आज पता चलेगा।
हम्म, आज आज हम्म,
तो जब मैं एचएससी में था, पहली बार जब मैं एचएससी कर रहा था और ख़त्म होने को वाला था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मैं क्या करूँगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
मैं दरअसल एक इकोनॉमिक्स, बिजनेस और हिंदुइज़्म की का छात्र हूँ मेन।
मेन हम्म,
तो मुझे ऑप्शन सिर्फ यही था कि बिजनेस मैनेजमेंट, इकोनॉमिक्स, फाइनेंस जो भी है ये सब के ऑप्शन है।
हम्म, हम्म,
तो मुझे ये सब नहीं पसंद।
हम्म,
इकोनॉमिक्स मेरा पहला प्यार था, लेकिन यूनिवर्सिटी के हाँ, आते आते तो मुझे ये पसंद नहीं था।
आते आते हम्म,
तो मैंने अपने माता पिता से बोला कि मुझे अपना रिज़ल्ट जो है इम्प्रूव करना है, तो एक साल और लगेगा वो करने में।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जब साल बीता मैंने रिज़ल्ट्स को इम्प्रूव नहीं किया।
हम्म,
मैं घर पे ही था, सोच रहा था कि आगे क्या करूं, क्योंकि डिसीजन बड़ा है, जीवन का डिसीजन है, तो सोच समझ कर करना पड़ता है।
हम्म, हम्म, करना चाहिए बिल्कुल।
तो हमारे यहाँ एक इंटर कॉलेज कंपटीशन था एमएफडीसी के समक्ष, तो इसमें मैंने भाग लिया।
हम्म,
तो भाग लेते लेते और सिनेमाटोग्राफी को सीख कर मैंने ये पता चला कि मुझे ये करना आता है, मुझे ये करना पसंद है।
हम्म, हम्म,
तो मैंने पहली दफ़ा तो सिनेमाटोग्राफी की दुनिया में जाना चाहता था। ट्वेंटी अक्टूबर को या नवंबर को मेरा एग्ज़ाम्स ख़त्म हुआ और 29 अक्टूबर को मैं एमएफडीसी के वहाँ इंटर्न कर रहा था।
हम्म, अच्छा।
इंटर्न करते करते तो यूनिवर्सिटी का समय आ गया।
हम्म,
मैंने वहाँ पर जाकर सिनेमाटोग्राफी को अप्लाई भी किया, लेकिन मेरे सीनियर जो थे उन्होंने कहा कि सिनेमाटोग्राफी एक ऐसी कोर्स है जो नहीं मिलती है क्योंकि छात्र ही नहीं मिलते हैं, तो तुम ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर लो, वहाँ पर एक दो मॉड्यूल होगा जो सिनेमाटोग्राफी पर रिलेटेड है, तो वो भी तुम सीख सकते हो।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैंने पहले तो सिनेमाटोग्राफी को ऑप्शन ए रखा और ग्राफिक डिज़ाइन को ऑप्शन बी।
हम्म, हम्म,
तो मिला मुझे ग्राफिक डिज़ाइन ही ना।
हम्म,
और वहाँ जब मेरा पहला सेमेस्टर था, जब मैं सीख रहा था ग्राफिक डिज़ाइन की क्या है, हम क्या करते हैं, तब मुझे यह एहसास हुआ कि मुझे ग्राफिक डिज़ाइनिंग ही करना चाहिए था।
हम्म, करना था हाँ,
तो यही है मेरा छोटा सा <laughs> सीक्रेट क्यों मैं आया और कैसे कर रहा हूँ।
ओके। हम्म। अब यशवीर सिंह हमने के ई बतावा कि अ, जब ग्राफिक डिजाइनर के रूप में काम करत हवा, ग्राफिक डिजाइनिंग के दौरान कौन प्रकार के बदलाव आल बाटे, एकर बारे में बतावा था आपके, खास करके आपके व्यक्तित्व में।
बदलाव आता है, जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। सारे के सारे graphic designer जो हैं वो एक डिब्बा में रहते हैं, एक बॉक्स में। और अगर आपको डिफरेंट होना है, अगर आपको अपना खुद का पर्सनालिटी को डेवलप करना करना है तो आप उसको उससे निकलना होगा। जैसे कि अगर आपको गूगल यूज़ करना होता, जैसे कि जो मेरे सारे काम हैं, पहले इंस्पिरेशन जब क्लाइंट मुझे बताएगा तो मैं मेरे दिमाग से चला लूँगा, लेकिन जो फर्दर इंस्पिरेशन है वो मुझे गूगल में ही ढूंढना पड़ेगा और सही तरह से ढूंढना पड़ेगा, जो कीवर्ड्स हैं जो भी हैं, क्योंकि गूगल एक समुंदर है, अगर कोई भी वर्ड्स डालोगे तो it will be very vast. तो सही तरह से सही कीवर्ड लगाने से आप जानना पड़ेगा। दूसरी दफ़ा है कि आपका क्रिएटिविटी, आपका वे ऑफ थिंकिंग, जैसे कि आप कोई भी उदाहरण देखता हूँ, अगर आप एक पेड़ को देखते हैं तो उसका पर्सपेक्टिव चेंज होता है, क्योंकि आप जब मैं एक पेड़ को देखता हूँ तो मुझे मैं सोचता हूँ कि उसे उसको कैसे इलस्ट्रेट करूँ, किस किस तरह से उस इलस्ट्रेट करूँ, या फिर अगर एक फ़ोटो निकालना है तो कैसे निकालूँ। इस तरह से आपका थिंकिंग जो है वो इसमें बहुत सारे बदलाव आते हैं। और फिर आपका एक graphic designer का काम है कम्युनिकेशन। कम से कम वर्ड्स में आपको एक बहुत कुछ कहना पड़ता है, तो ये आपको लर्न करना है कि कैसे आप उसे कम्युनिकेट कर करें।
बहुत कुछ
जैसे कि अगर एक लो है कि यहाँ पर ट्रैश ना फेंकें, तो आप एक पैराग्राफ लिख सकते हैं कि यहाँ पर ट्रैश मना है, या एक सिंबल को भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि यूज़र को एहसास हो, पता चले कि हाँ ऐसा करना मना है। तो इस तरह से सारे बदलाव आते हैं।
यशवीर सिंह 20 बरिस अगाड़ीवे से जब हमनी ग्राफिक डिजाइनिंग के बारे में बतियाइला सा त हौजा परी एडोब फोटोशॉप या फिर इलस्ट्रेटर रहल बखेर आज बहुत ही एडवांस आगल बाते, इमे एआई के प्रवेश भी बाते, एकर बारे में तनी सन बतावता।
graphic designing जो था 20 साल पहले शायद सिर्फ पोस्टर या लोगो वगैरह हम बनाते थे, सिर्फ एक दो चीज़ें, लेकिन आज graphic designing एक समुंदर बन चुका है और इसमें बहुत सारे नदी हैं जो इस पर आते हैं।
हम्म हम्म
जैसे कि पहले तो लोगो डिज़ाइनिंग, ब्रांड आइडेंटिटी है, पोस्टर डिज़ाइनिंग, ये सारी चीज़।
हम्म
और अब हम देखने को मिल रहा है कि Three D animation, two D animation, website, U I U X का है।
हम्म हम्म
और आज जो टेक्नोलॉजी बन रहा है तो एआई भी इसमें आ रहा है, जो सब फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी ये सब जो है वह नदी है जो हम इस समुंदर में जाते हैं, उस जो इसको हम बोलते हैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग।
हम्म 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 चाहते हैं। हम्म
तो एक ग्राफिक डिज़ाइनर का स्किल वो स्पेशलाइज कर सकता है किसी भी डोमेन में, चाहे वो पोस्टर हो या थ्री डी एनिमेशन, ये सब तो ठीक है, लेकिन अगर एक ग्राफिक डिज़ाइनर का जनरल नॉलेज है सारे पर तो वो अच्छा है।
हम्म हम्म हम्म
अगर एक इंसान या एक ग्राफिक डिज़ाइनर को पता चलता को पता है कि कैसे पोस्टर करें और कैसे थ्री डी एनिमेशन करें या कैसे फोटोग्राफी करें, कैसे वीडियोग्राफी करें, तो अपनी फील्ड में वो बहुत आगे जाएगा।
हम्म हम्म
अगर स्पेशलाइज स्पेशलाइज करता है तो वो भी सही है, जैसे हम कहते हैं कि प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट, लेकिन आगे जा सकता है, लेकिन उतना स्पीड में नहीं, जैसे कि एक और हैं जो सारे एस्पेक्ट्स हैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग को वो जानते हैं, वो आगे बढ़ेगा लेकिन तेज़ी से बढ़ेगा।
हम्म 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 अब हमनी के ई बतावा कि अ, आप अ, एगो आर्य युवक संघ के रूप में भी आप अ, एगो प्रधान हवा, कैसे आपके पर्सनालिटी माने आपके जो व्यक्तित्व बाटे उमें विकास आल बाटे, एकर बारे में बतावा था और कौन कौन प्रकार के एक्टिविटी माने गतिविधि के आयोजन होल बाटे आपके नेतृत्व में?
आर्य युवक संघ एक सब कमेटी है आर्य सभा मॉरिशस का, तो इस पे सिर्फ युवाएं आते हैं जो कि 16 इयर्स से लेके
हम्म हम्म ट्वेंटी हम्म हम्म
35-40 इयर्स तक जो युवा है वे इस सब कमेटी में हैं।
हम्म
और मैं प्लेमायों का प्रधान हूँ। कैसे बना वो आ, मुझे भी नहीं मुझे <laughs> नहीं पता।
हम्म हम्म
मैं शायद मैं रोज़ रोज़ नहीं, लेकिन हर रविवार को हवन होता है तो वहाँ पर जाता हूँ और फिर जो काम है, जो सेवा हम करते हैं, इस पे भाग लेता हूँ।
हम्म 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 हम्म
तो उन्होंने मुझको चुना क्योंकि मुझे पहले पुरुष समाज में दाखिल होना था, लेकिन उन्होंने बताया कि अभी तुम युवा हो तो हमारे यहाँ एक युवक संघ बनना चाहिए क्योंकि हमारे पास नहीं है।
हम्म हम्म
तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल मैं करूँगा।
हम्म
जो एक्टिविटीज़ हम करते हैं, देखिए मैं वो ट्रेडिशनल प्रेसिडेंट नहीं हूँ।
हम्म।
मैं चाहता हूँ कि मेरे युवाएं आएँ, पहले तो आर्य समाज को जाने, ये बहुत ठीक है और उनका मंत्र पाठ जो भी है वे जान वे जानते हैं, लेकिन जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं जैसे कि हाइकिंग, हम ट्रेल पे जाते हैं या समुंदर किनारे जाते हैं, इससे युवाओं को मोटिवेट होता है क्योंकि अब जो नौजवान खड़े हो रहे हैं, अगर आप बताएंगे कि आ जाओ हम हवन करेंगे, हम मंत्र पाठ करेंगे, तो वो नहीं आएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं जहाँ पर वे आएंगे अपने साथियों से, वो लगाव जो वह बनाएंगे इस एक्टिविटीज़ पर, तब ये बॉन्ड रहता है।
हम्म। हम्म।
अगर और आप कल बोलें बोलेंगे कि चलो एक हवन करते हैं तो वो आएंगे क्योंकि उनके साथियों आ रहे आ रहे हैं।
हम्म।
तो इसीलिए जो भी एक्टिविटीज़ मैं करता हूँ, मैं मैं एक युवा हूँ तो एक युवा की पर्सपेक्टिव से देखता हूँ।
हम्म।
वहाँ ये तो प्रेमाया का ही है। और मैं मॉरिशस युवक संघ का भी एक एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ और वहाँ पर भी ये सारी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जैसे कि ब्लड डोनेशन, हमारे पास एक फुटबॉल टूर्नामेंट का इंतज़ाम हो रहा है, जल्दी अगर सारे इंतज़ाम होता है तो हम उसको लॉन्च करेंगे।
हम्म। हम्म।
और फिर सारी और एक्टिविटीज़ हैं जो मैं अब नहीं बता सकता हूँ क्योंकि सीक्रेट है।
सीक्रेट।
<laughs> ॐ अथ ईश्वरस्तुति प्रार्थना उपासना मन्त्राः। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव हिरण्यगर्भसमवर्तताग्रे भूतस्य जातपतिरेक आसीत्। सदाधार पृथिवीं ध्यामुते मां कस्मै देवाय हविषा विधेम। य आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिषं यस्य देवा यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यप्राणतो निमिषतो महित्वैक इद्राजा जगतो बभूव य ईशेयश्च द्विपदश्चतुष्पदः।
कस्मै देवाय हविषा विधेम। येन घ्यौरुग्रा पृथिवी च दृढा येन स्वस्तविथं येन नाकः योऽन्तरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। प्रजापतेन त्वदेतानन्यो विश्वा जातानि परिता बभूव। यत्कामास्ते जुहुमस्तनोऽस्तु वयं श्यामपतयोरयीर्णां स नो बन्धुर्जनिता स विधाता। धामानि वेद भुवनानि विश्वा। यत्र देवामृतमानसानास्तृतीये धामन्नधैरयन्त। अग्नेन यसुपथाराये अस्मान् विश्वानि देववयुना निर्विद्वान्। यो योध्यस्मजुहुराणमेनो भुविष्ठान्ते नम उक्तिं विधेमाम्। इति ईश्वरस्तुतिप्रार्थना उपासना प्रकरणम्।
टाइम मैनेजमेंट ये एगो ऐसन फैक्टर है जहाँ पर ही हमनी अलग अलग तरीके से काम करीला सा और ये हमनी के ज़िंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण एलिमेंट बाती। तो यशवीर सिंह, आपके ज़िंदगी में किस प्रकार से आप अपन टाइम के मैनेज करीला?
<laughs> देखिए, जब आप एक graphic Designer बनते हैं तो ये सब जो टाइम मैनेजमेंट है वो जैसे हम कहते हैं मौसल ये काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
उनको टाइम ही नहीं मिलता है कि घड़ी देखने के लिए, क्योंकि जब मैं बैठता हूँ काम करने के लिए तो मुझे ना खाने की परवाह है, ना पीने की परवाह है, ना अपने दोस्त से बात करने की परवाह है, कुछ भी नहीं, सिर्फ काम ही काम है।
हम्म। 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 हम्म।
इसीलिए मैं चश्मा पहनता हूँ क्योंकि वो स्क्रीन देख देख कर देख देख कर मेरी आंखें थोड़ी सी ख़राब हो गई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब मैंने सीखा कि थोड़ा सा भी ब्रेक लूँ, जो एक ट्वेंटी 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 रूल है।
हम्म। हम्म।
आप बीस मिनट काम करो,
हम्म।
फिर आपने 20 फीट की दूरी पर देखना है, उन उन पर फोकस करना है और 20 मिनट का ब्रेक लेना है और फिर उसका ये साइकिल रिपीट होता है।
हम्म अच्छा।
इससे क्या होता है कि जो फोकस है आपकी आँखें आँखें में वो चेंज होता है और आपको वो ड्राई भी नहीं होता क्योंकि आप मूवमेंट करो, जो मसल है उनका उनको काम करवा रहे हो।
हम्म हम्म हम्म
दूसरा मेथड जो है, मैं सारे जो काम हैं उनको लिख लिख लेता हूँ एक पेपर पर या एक नोटबुक पर और जब भी एक काम होता है मैं उसको क्रॉस करता हूँ और फिर 20 मिनट का ब्रेक लेता हूँ।
हम्म सबके जिंदगी में एगो प्रेरणा स्रोत रहेला और वही प्रेरणा से आगे बढ़े के शक्ति मिलेला। त यशवीर सिंह आपके प्रेरणा स्रोत के हवन और काहे?
मेरे सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन काफ़ी सारे लोग हैं क्योंकि तरह तरह के लोग मुझे मोटिवेट करते हैं, लेकिन पहले स्थान पे मेरे माता पिता, क्योंकि अगर वे हैं तो मैं हूँ, क्योंकि अब अगर वे नहीं होते तो मैं यहीं यहाँ पर बैठ नहीं रहा होता आपसे बात करके। खासकर मेरे पिताजी, क्योंकि जो वही है जो सोल प्रोवाइडर है मेरे परिवार के लिए, तो जो भी मेरे यूनिवर्सिटी के चार्जेस या कोई भी चार्जेस हो, वे बिना हिचकिचाहट के वे कर लेते हैं। तो अब फिर मेरी एक अध्यापिका है गोपिका नारायण सिंह, वे एक इंसान है जो जैसे मेरा एक क्रिएटिविटी का लहर आता था, वो उस लहर को नदी बनाने में टाइम बर्बाद नहीं करती।
अच्छा।
वे मेरी भरतनाट्यम की अध्यापिका थी। तो जब भी अगर उनको पता चला कि मैं एक्टिंग बहुत अच्छी तरह से करता हूँ या कर पाऊँगा, तो वे मुझे पुश करती थी। ग्राफिक डिज़ाइनिंग में भी कई साल पहले से वो मुझे बता रहे थे कि हाँ, तुम्हें एक खासियत है और तुम इस फील्ड में काम कर सकते हो। तो मैं बिलीव नहीं करता था, मैं अपने ही अपने ही दुनिया में मस्त मगन <laughs> रहता था। लेकिन अब एहसास हो रहा है कि हाँ, वे ठीक कर रही थी। फिर आते हैं मेरे दोस्त जो है ईशा शेन, डोमिनो बहुत सारे दोस्त हैं, अगर नाम लेना पड़ेगा तो काफ़ी लंबा लिस्ट हो जाएगा, लेकिन वे सब मुझे मोटिवेट करते हैं। जब भी कोई अगर मैंने एक पोस्टर किया या फिर एक वीडियो बनाया तो मैं उनसे जाके वो ओपिनियन लेता हूँ। एक मेरा मित्र है मुबीन और आशना, वे मेरे साथी हैं, मेरे साथी पर है ग्राफिक डिज़ाइनिंग में, तो उनका ओपिनियन बहुत मायने रखता है मेरे लिए, क्योंकि हम एक ही साथ साथ पढ़े हैं, साथ साथ हम हमने सीखा है, तो वे जानते हैं कि क्या जो अगर कोई कमियां हैं तो वे पकड़ लेते हैं और मुझे बताते हैं कि उसको कैसे इम्प्रूव करते हैं।
अब आपके जिंदगी के कौन कौन प्रकार के चुनौती माने चैलेंजेस बाते और कैसे ओकरा मतलब अ, सामना करे लिया?
चैलेंजेस तो बहुत सारे हैं।
हम्म,
कई लोगों के ज़िंदगी में चैलेंजेस हैं, मेरे भी हैं।
हम्म,
एक चैलेंज है जब हम ग्राफिक डिज़ाइनर हमारे एक होता है जो बोलते हैं क्रिएटिविटी ब्लैंक।
हम्म,
आपको काम करना है, कुछ डिलीवर करना है, लेकिन आपको पता नहीं कैसे शुरू करें, कब कब से कब शुरू होगा या वो रास्ता ही नहीं दिखता।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो है। और फिर जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जो सबमिट है, जो टाइम फ्रेम है, वो ज़्यादा नहीं मिलता क्योंकि थोड़े से क्लाइंट मुझे मिले क्योंकि जो मुझे सवेरे को काम दिया और शाम को काम उन सबमिट करना पड़ता है।
हम्म, हम्म, सबमिट
तो इससे वो प्रेशर आता है। तो थो, मुझे थोड़ा बहुत प्रेशर मुझे पसंद है क्योंकि वो एड्रेनालिन वो रश जो मिलता है वो बहुत अच्छा है।
सीखने वगैरह। यशवीर सिंह जितना जन अ, ई बखत अ, है कार्यक्रम देखत हवन जा जन दर्शकगण बाते वो लोग की कौन संदेश देवा?
मेरा संदेश बहुत ही छोटा होगा, बहुत ही सिंपल होगा। आप आज हम देख रहे हैं कि एआई और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट कितना आगे बढ़ चुका है, लेकिन हम एक ही दिशा में जा रहे हैं और हमारी संस्कृति है वो थोड़ी सी छूट रही है। तो मैं ये कहूँगा कि हमारे संस्कृति को अपने साथ लेकर जाएं, आप एक अच्छे इंसान, एक इम्प्रूव इंसान बन जाएंगे। क्योंकि एक उदाहरण दे रहा हूँ, एक छोटा सा उदाहरण। हमारे हिंदुइज़्म में एक उपनिषद है, कठोपनिषद। इसमें हम बोलते हैं कि कैसे अगर आप अपने इंटेलेक्ट, अपने इमोशन को कंट्रोल में रखो तो आप कहीं कहीं सीमाएं छू सकते हैं। तो यही मैं बताऊंगा कि अपना संस्कृति, अपना जड़ जो है अपने दिल से रखें और ना भूलें।
Graphic designing एगो ऐसन सेक्टर है जहाँ पर बहुत कुछ सीखे के मौका मिलल बाटे आज हमनी के मेहमान के बगल से जेकर नाम है यशवीर सिंह। त यशवीर सिंह बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आपके हियाँ आल हैं जा और बहुत कुछ जाने के मौका मिलल बाटे। त दर्शकगण एकरवे संगे हमनी के Hunarbaaz कार्यक्रम हियाँ पर ही समाप्त हुआ था। बकेर आवत अ, बीफे के एगो दूसर Hunarbaaz के संगे हमनी भेंट आप जा तबले Yashveersingh Ramjeeawon और अभी उदय के बगल से सबको के नमस्ते और प्रणाम।